भगवान ने जब इंसान को बनाया तो उसे कपड़ों के साथ तो नहीं बनाया था। कहते हैं कि आदमी नंगा आता है और नंगा ही जाना है उसे, है कि नहीं? तो कपड़े तो इंसानों ने जैसे जैसे सिविलाइजेशन बढ़ती गई, जैसे जैसे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होता गया, कपड़े भी इंसान पहनने लगे। तो पहले के ज़माने के लोग कपड़े कहाँ पहनते थे, है ना? लेकिन सवाल ये उठता है कि कोई लड़का है अगर, कोई मर्द है या कोई टीनेजर है, समझो कॉलेज में है अभी 19 20 21 22 साल का है, तो क्या उसको या कोई नॉर्मल भी कोई मर्द है, रात के समय या जब भी वो सो रहा है, क्या उसे कपड़े पहन के सोना चाहिए या उसे बिना कपड़े के ही सोना चाहिए? जब मैं हॉस्टल में रहता था तो हम तीन लड़के एक ही रूम में सोते थे, पर जो राजीव मेरा फ्रेंड है वो हर रात बिना कपड़ों के ही सोता है, सोता था। आज भी वो बिना कपड़ों के ही सोता है। और शायद वह सेक्सुअली हम लोगों से भी बेटर कर रहा है। उसके रिलेशनशिप उसकी वाइफ से जितने हमारे संबंध हैं उससे भी बेटर हैं। तो जो मेरे फ्रेंड को बेनिफिट मिले हैं या आपको भी मिल सकते हैं अगर आप नंगे होके सोते हैं। क्या-क्या बेनिफिट एक लड़के को मिल सकते हैं अगर आपको जानना है तो आपको एक ही चीज़ करना है, आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर देना है। देखिए, मर्द का शरीर अगर आप देखेंगे तो सारी चीज़ें अंदर हैं, जैसे हमारा पेट, स्टमक, इंटेस्टाइन, दिल, फेफड़ा, सब कुछ अंदर है। लेकिन भगवान ने लिंग को बाहर रखा है और उसके नीचे जो बॉल्स लटके हुए हैं जिन्हें कहते हैं टेस्टिकल्स, इसको शरीर से बाहर रखा है। तो ऐसा क्यों है, क्यों रखा है भगवान ने? कभी सोचा है ऐसा? इसलिए रखा है क्योंकि यह जगह जो है, भगवान जी सोचते थे कि इंसान जब नंगा घूमेगा, भगवान जी ने सोचा नहीं था कि यार इंसान कपड़े भी बना लेगा, कि जीन्स भी पहनेगा, टी शर्ट भी पहनेगा, कुर्ता भी पहनेगा, पजामा पहनेगा, कोट भी पहनेगा, कैपरी भी पहनेगा, शॉर्ट्स भी पहनेगा। भगवान जी को आइडिया नहीं था। उन्होंने तो ऐसा लगाया था कि भाई ये जो टेस्टिकल्स मैं बना रहा हूँ, जहाँ से स्पर्म निकलेगा, मतलब वीर्य निकलेगा, और जब ये प्रजनन करेगा अपने पार्टनर से तो इसकी आने वाली जनरेशन भी आगे चलेगी। तो इसकी भलाई के लिए इसको मैं शरीर से बाहर बनाता हूँ, ऐसा भगवान ने सोचा होगा। मेरी भगवान से भी बात नहीं हुई है कि भगवान ने मेरे को बताया सपने में आके, लेकिन मैं सोचता हूँ कि भगवान ने, ऊपर वाले ने ऐसा ही सोचा होगा। भगवान सोचे या जो भी जिसने दुनिया बनाई उसने ऐसा ही सोचा होगा।
क्योंकि ये जो टेस्टिकल्स है इसका टेम्परेचर लो चाहिए। अगर लो रहेगा तो अच्छे से स्पर्म बन पाएगा। अगर यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ गया तो वीर्य बन ही नहीं पाएगा। जो दही जैसा आपका वीर्य निकलता है आज, वो पानी कोल्ड ड्रिंक जैसा बन जाएगा। तो आप समझ सकते हैं ये प्रॉब्लम हो सकती है। और रिसर्च ने भी ये प्रूव किया है, जो लोग ऐसी जगह काम करते हैं जहाँ बहुत गर्मी होती है, कोई फैक्ट्री वगैरह में, वो लोग नपुंसक हो जा रहे हैं। जो लोग ऐसी बस चला रहे हैं या बाइक बहुत ज़्यादा चला रहे हैं जहाँ गर्मी उस जगह पर लग रही है, गर्मी में बहुत घूम रहे हैं, उनकी सेक्सुअल प्रॉब्लम शुरू हो गई है। इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो रहा है उनको, शीघ्र पतन की प्रॉब्लम आ रही है। इसलिए तो मैं कहता हूँ कि लड़कों, मर्दों, आपको नंगा सोना चाहिए, जिससे ये जो भाग है टेस्टिकल का, आपका जो लिंग है, ये एकदम फ्री रहे। बॉडी का जो टेम्परेचर है, अगर आप नंगे सोते हैं तो वो कम रहेगा, और अगर आप कपड़े पहन के सोते हैं तो टेम्परेचर ज़्यादा रहेगा। आजकल तो स्मार्ट वॉचेस हैं जिससे आप स्लीपिंग पैटर्न्स भी पता लगा सकते हैं अपनी। तो आपको ये पता लगाना है कि एक दिन मैं नंगा सोता हूँ और एक दिन मैं कपड़े पहन के सोता हूँ, किसमें मुझे ज़्यादा सहूलियत होती है। ये करके देखना और आपको मालूम पड़ जाएगा कि नंगा सोना अच्छा है। बहुत से ऐसे मर्द हैं जो शर्मीले प्रवृत्ति के होते हैं, और ये शर्मीले प्रवृत्ति के जो मर्द होते हैं ना, इनकी जो गर्लफ्रेंड है, इनकी पत्नी है, इनकी लिव इन पार्टनर है, इनकी तो सेक्स लाइफ के एल लग जाते हैं बॉस, क्योंकि इतने शर्मीले होते हैं, इनको सौ साल लगते हैं अपने कपड़े उतारने में। लिंग खड़ा ही नहीं हो रहा, धीरे धीरे खड़ा हो रहा है। वो लड़कियां लकी हैं जिनके हस्बैंड या बॉयफ्रेंड बहुत सेक्सी प्रवृत्ति के होते हैं। मैं तो ये सोचता हूँ ज़्यादा ही सेक्सी, बहुत ही कामुक है तो और भी अच्छा है। लड़कियों, जब आप शादी करो ना तो आप पूछ लेना हस्बैंड से कि उनकी सेक्सुअल कंडीशन क्या है, क्या वो सेक्सी है कि नहीं है। ये जो हाथ होता है ना, मैं एक टिप बताता हूँ लड़कियों के लिए सिर्फ, ये जो हाथ का ये वाला एरिया है, ये वाला एरिया, जैसे आप देखें इसमें मेरे उभार दिख रहा है आपको ज़्यादा, <laughs> उन मर्दों के ज़्यादा उभार रहता है इस जगह पर जो कि बहुत सेक्सी होते हैं, जो हस्त मैथुन ज़्यादा कर चुके हैं, जो आगे भी अपनी पत्नी को, अपने पार्टनर को परम सुख दे पाएंगे। और इसलिए नंगा सोना बहुत ज़रूरी है। रात को सोते समय आपको पसीना आता है तो वो भी एब्जॉर्ब इजीली हो जाएगा। गर्मी के मौसम में तो आपको नंगा ही सोना चाहिए, लेकिन ये भी है कि आपको देखना पड़ेगा कि अगर आप एक जॉइंट फैमिली में रहते हैं जिसमें आपके भाई बहन आपके साथ सो रहे हैं तो आप तो हो ही नहीं सकता है। आपकी माँ ही आपके सो, साथ सो रही हो तो कर ही नहीं पाएंगे। हॉस्टल में चार पांच लड़के एक साथ सो रहे हैं, हर कोई राजीव जैसा तो नहीं कि कपड़े उतार के सो जाएगा, लोगों को शर्म रहती है, इनिबिशन रहती है, वो सो ही नहीं पाएंगे।
अगर आप अकेले सोते हैं रूम में तो फिर आप कर सकते हो। और ये भी ध्यान रखो कि रात को अगर नींद में उठने की प्रॉब्लम है तो नंगे मत सोना भाई, नहीं तो दरवाज़ा खोल के बाहर निकल गए और मालूम पड़ा कि ये क्या ओपन शो हो गया है। प्रिवेसी बहुत ज़रूरी है। एक आपके पास अच्छी जगह होनी चाहिए जहाँ आप सोएं आराम से। और वही लड़के जो है आराम से अपनी वाइफ के सामने कपड़े उतार देते हैं, उसके भी कपड़े उतार के जल्दी सेक्स की तरफ आ जाएंगे, सेक्स लाइफ को एंजॉय कर पाएंगे जो नंगे सोएंगे, ठीक है। लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि जब नंगे सो रहे हो तो कुछ दुष्प्रभाव भी हैं इसके। एक ये है कि अगर सफ़ेद चादर लगाते हो, चादर मैली जल, जल्दी हो जाएगी। <laughs> और अगर आपको हस्त मैथुन करना होता है, नंगे सोओगे तो आपको ज़्यादा इच्छा होगी हस्त मैथुन करने की, अगर आप अभी कुंवारे हैं। और फिर वाइफ के साथ भी आप नंगे सोते हो तो सेक्स में जल्दी ऑन होंगे आप। फोर प्ले टेक्निक मान लो नंगा सोना, पहले से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। हैंड प्रैक्टिस करते हो कि नहीं करते हो आप, हस्त मैथुन करते हो कि नहीं करते हो, तब जाके आप फाइनली एक बार सेक्स करते हो। लेकिन आजकल तो उससे पहले ही सेक्स हो जा रहा है, वो अलग बात है, लेकिन मैं आइडियल कंडीशन में बता रहा हूँ। ऐसे आपको नंगे सोने की प्रैक्टिस करनी है। रोज़ नहीं सो पाते हो तो वीक में दो तीन दिन सोना शुरू करो, शुरुआत करो, फिर आपको अच्छा लगने लगेगा खुद ब खुद, ठीक है। बॉडी में जो हीलिंग होती है वो अगर नंगे सोएंगे तो जल्दी होगी, बॉडी कूल डाउन जल्दी होगी। कपड़े एकदम टाइट पहन के सोएंगे तो पसीना ज़्यादा आएगा, खुजली भी हो सकती है, स्किन डिजीज़ हो सकती है, इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं। तो इसलिए नंगे सोना है। नंगे आए हैं दुनिया में, नंगे ही जाएंगे, नंगे सोएंगे। ओके, जो भी इन्फॉर्मेशन दी है मैंने अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड से शेयर करिएगा और हाँ बेल आइकन को जरूर हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको आसानी से मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।